तुम्ही सगड कसे आत इतना ही आता है So first of all, cultural capital of Maharashtra और Oxford of the East जिसको कहा जाता है ऐसे पूने के सभी लोगों को गुजरात का वंदन Last player, लंबी पारी खेलनी थी, लेकिन time हमारे पास बहुत कम है जितना essential है, जितना बहुत important है, उतनी चीज़े मुझे बतानी है See, UPSC हूँ या, मैंने GPSC क्लियर किया Class 1, गुजरात में rank 34 था UPSC क्लियर किया rank 570 IPS, becoming the youngest IPS of Gujarat At such an early age, and then people come to you, and बोलते है, आप बहुत नसीबदार है You are very lucky I tell them in reverse, luck favors the brave Kोई अपना luck साथ मिले के नहीं आता, वो बनाना पड़ता है अगर आपके पास risk लेने का attitude है See, मैं गुजराती हूँ and we know the business And business का एक ही फंडा है Higher the risk, higher the profit So, अगर 8.30 को आपका accident होता है और 9 o'clock आप मेंस की exam देने जा सकता है Interview से पहले एक महिने तक आप hospitalized है और उसे एक वीक पहले आप Delhi जाके उसकी preparation कर सकता है तो luck has to come with you उसको आना पड़ेगा और आपको IPS बनाना पड़ेगा लोग बोलते हैं कि accident के बाद आप जाके आए and all and all तो the simple था कि मैं एक्जाम के लिए निए मेंस मेरा था सुबह GS3 पेपर था 8.30 को मेरा स्कुटी स्लीब हो गया मेरा ligament injury हो गया left hand में injury था seed से bleeding हो रहा था लेकिन मेरे बस दो option थे मैं खड़ा वा में देखा okay, my right hand is safe and I decided I'll go to the exam hall and write the exam मेरे बस दो ही option थे या तो मैं वहां से उठके रोने लगू यार मेरे साथ ही ऐसा क्यू हुआ मेरा accident हो गया, मेरा mains खराब हो गया और hospitalist जाओ या दूसरा option था कि मैं देखू कि मैं तीन गंडे और survive कर सकता हूँ हाँ कर सकता हूँ, मैं mains के लिए exam hall में गया यह जितने भी photographs लगे है सर ने जैसे बताया कि जितने भी इंसान successful हुए अगर आप उसकी life story देखेंगे तो कही ना कही एक moment आता है जहां पे वो इंसान की जो struggle है वो peak पे हो जाते है वो इस moment पे आपको decide करना है कि आपको वहाँ से you turn लेना है या आपको वहाँ से आगे निकलना है इन सब लोगों ने decide कि उनको वहाँ से आगे निकलना है and that is the fund of life success उनी को मिलता है जो इस struggle वाले moment से आगे निकलने की सोचता है जब भी आपको लगे कि आपकी सीर पे बहुत मुसीबत है जब भी आपको लगे कि आप हर तरह से गिर चुके है जब भी आपको लगे कि आपके पास कोई option नहीं है तब एक चीज आप अपने दिमाग में लाएगा कि यही moment है जहां से आपकी तकदिर बदलने वाली है क्योंकि diamond जो होता है वो जितना ज्यादा गिसता है उतनी ज्यादा उसकी value होती है सोना जो होता है वो जितना ज्यादा तपता है उतनी उसकी value होती है अगर आप जिन्दगी में तप रहे है अगर आप जिन्दगी में गिस रहे है पापा इलेक्ट्रिशन थे, मम्मी हाउस वाइफ थी, डाइमंड के कार खाने में काम करती थी, उसके बाद उन्होंने मैरेज में रोटिया बनाने का काम किया और उस तरस में पढ़ा, लेकिन जब मुझे पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी चीज है आपकी लाइफ में जो आप के सामने में नहीं होता, तो अगर लाइफ में प्रॉब्लम्स है, अगर लाइफ में प्रॉब्लम्स है, अगर लाइफ में स्ट्रगल है, जल सर ने बुता है, स्ट्रगल is a part of life, and I strongly believe in that, क्योंकि अगर हम डेली में थे, मेरे दोस के साथ में निकला बाहर गुमने, तो बुल अगर देख सामने में ATM का रूम दिख रहा है, एसी वाला कमरा है, बहुत सारे पैसे, कोई मगज मारी ने जॉब लेले, क्यों IS IPS में दिमाग खराब कर रहा है, अगर स्ट्रगल नहीं चाहिए, तो you have to compromise with that life, जब भारत वर्ष का सपना चंद्रकुप्त ने देखा, चानक्य जारी था, और तब राजा धननन्द की डॉटर दूर दरास से चंद्रकुप्त को प्यार हो जाता है, और जब चानक के उनको बोलते कि नहीं, तुम्हें उससे दूर रहना है, तब चंद्रकुप्त बोलता है, आचारे कभी-कभी सोचता हूँ कि जिन्दगी में या ये भा प्याग इतना बलिदान ना देना होता तो, और तब चानक के रिप्लाई करते है, तो हर कोई भारत का समराथ होता. This is the fundamental rule of life. अगर आईएस बनने के लिए, IPS बनने के लिए सेक्रिफाइस करना नहीं पड़ेगा, अगर उसके लिए आपको त्याग नहीं करना पड़ेगा, तो आज पूरे इंडिया में हर गर में आपको आईएस, IPS मेर जाएंगे So when you are entering into this game of UPSC or MPSC, make sure that you have to sacrifice anything which will take you to your goal लेकिन problem यह है कि हमें tension होती यार, दोस्की engagement है, उसकी बड़े party है, उसकी शादी है, अटेंड नहीं करूगा तो बोलेगा, मैं तेरी शादी में नहीं आऊँगा, and all and all लेकिन believe me, जब आप आईएस बन जाओ गए है, वो सामने से याद दिलाएगा, भाई, invitation card नहीं बेजा तुने समझ रहे हो, तो जो कुछ भी इसके लिए sacrifice कर रहे हो, जब आप उस post पे पहुँचोगे, सब कुछ वर्थ है, सब कुछ मैंने जो मेरा interview था UPSC गा, मुझे exact date याद है, 23rd March को मेरा interview था, 28th February को मुझे hospital में admit किया गया, क्योंकि मुझे infection हो गया था body एड बहुत हाई fever था, तो IV के अलावा कोई option नहीं था, 1st of March को ठीक हो के मैंने सूचा चलो Delhi निकलता है, 2nd of March को में Delhi पहुचा, 3rd March को वापस से tonsillitis का attack होने की वज़े से flight लेगे वापस से पालनपूर, एमदाबाद अगें hospitalization, 15th of March को I got relieved from the hospital, 16th of March को में Delhi पहुचा, और 23rd of March को I gave my UPSC interview, एक महिने का hospitalization, उसके बाद, जब दिमाग में ये था कि मेरे साथ जो रोग इंटर्वी दे रहे हो एक महिने से प्रिपरेशन कर रहे है, एक महिने से मैं हॉस्पिटल में था, अगें I thought, this is the moment to prove yourself, I went to the interview, and in India we have the second highest marks in the interview, this is not to say I got that achievement, this is just to say UPSC is all about this, I did not have any preparation for UPSC, for the interview, and again I scored good marks in the interview because UPSC just doesn't check your knowledge, make it very clear in your mind, it's a game of wisdom, आपको पहले officer बनना पड़ेगा यहां से UPSC काम तो सीब थपपा लगाना है कि हाँ यह officer बन गया जितने भी IS, IPS officers को आप मिलोगे you will realize this thing कि officer वाली qualities इसमें पहले से है आप जब preparation start करते हैं तब भी से समझ लिजिए कि आपकी IS और IPS की straining भी start हो गई because जो qualities आपको चाहिए as an officer, as a IAS, as an IPS क्या qualities चाहिए? First of all, confidence कि जब आप उस seat पे बैठते हैं आपके सामने कोई भी question आएगा you will be able to handle the issue यह confidence लेके आपको उस seat पे बैठना है यही confidence चाहिए when you start the preparation Decision Making अगर हर एक topic पे आप हर एक कोई को पूछने जाते हैं इसमें कौन सी बुक पड़ू, इसमें क्या पड़ू, इसमें क्या करो then you are not suitable for this exam लोग बोलते हैं कि एक साल में प्रिपरेशन जैसे मैंने जून 2016 में में डेली गया और जून 2017 में मैं अप्यर हुआ है और एक साल की महनत में आपने एक साल की थी लेकिन उसकी पीछी की mental preparation कि इतनी पूरा नहीं थी जब मैं primary school में था तब सोचा था कि I.S. बनना है और तब से मेरी जो journey है तब से मेरा जो temperament है तब से मेरा जो attitude है वो इसी direction में था जब college में था तब मैंने NGO स्टार्ट किया तीन NGO से मैं जुड़ा था जब लोग social media, whatsapp और facebook में busy थे मैं वहाँ slum में जाके बच्चों को पड़ा रा था क्यूं क्यूंकि मुझे पता था कि future में यही काम करना है क्यूं न अभी से उसकी training ले लो so I have invested my each and every moment for this goal because जो personality test last में UPSC लेता है interview नहीं है वो we consider it as interrogation, interview को interrogation लेके चलता है वहाँ पूछता जोगी नहीं इसे no question के answer भी आप sorry sir और sorry maim I don't know के के देते हैं उसका कोई impact नहीं पड़ता impact पड़ता है वो no question न आने का pressure आप कैसे handle करते हैं आपके पसीने छूट जाते है या आप वही temperament के साथ interview continue करते है marks उस चीज़ के marks है आपकी सोच के एक officer के तोर पे जब आपको I.S.E. I.P.S. के seat पे बिठाया जाएगा how will you treat the citizens of this nation what will be your attitude to each and every person who is going to come and meet you these things are being tested during U.P.S.E. interview और इस सारी जर्नी में अगर सबसे important कोई चीज़ है तो that is your learning attitude or not for U.P.S.E. for life even because when I'm speaking in front of you in Hindi and English to be very clear I belong to rural background of Gujarat and my studies in the whole Gujarati medium में हुआ है in government school में 12th akka study मेरा government school में हुआ है in Gujarati board में Gujarati medium में and yet I can give my U.P.S.E. interview in English in Delhi and score such marks Where did it come from? कहां से आता है यह? मुझे अभी भी याद है मेरा College National Institute of Technology सूरत था जहां पे मेरे साथ जो पढ़ने वाले बच्चे थे वो सारे CBSC, ICSC वाले थे और मैं ऐसे एलियन वहां पे पहुंचा था क्योंकि तब मुझे पता चला कि में मैकडी जैसा भी कुछ है और उसमें बर्गर जैसा भी कुछ मिलता है यहां जब मैं फर्स एक्पोजर तो अनी मेट्रो सिटी एंड जब मैं उनसे इंटरेक्शन करता था और इंगलिस बोलने की ट्राय करता था जो जैसे संजू मुवी में इंगलिस दिखाया गया है गुजरातियों का जो जीरो को जीरो बोलते है उसी तरह I was also like that mother tongue influence आ जाता है it's very obvious so I used to speak notes and not notes or door and not door or don't and not don't so they used to make fun of me Safin it's not don't it's don't okay fine I had two options either I stopped speaking English with them or improve on that and go ahead I decided it's the second option when I started my preparation of civil services which I had to do in English medium I had coaching in Vajiram where I was in English medium I didn't have all subjects I started from the scratch I started from the English medium NCIT of standard 5 and 6 Gujarati to English Dictionary and then I started my preparation कभी कभी ऐसा होदा था कि The Hindu का पूरा एडिटोरियल पढ़ लिया और उसके बाद I was like कि मैंने क्या पढ़ा यह होगा सबके साथ होगा बट उस जगह अगर आप टिक गए उस जगह अगर आपने पेशन्स रखा उस जगह आपने अगर सर्वाइव कर दिया तो इस एक्जाम में भी सर्वाइव कर जाओगी क्योंकि UPSC की जो रेस है उसमें कभी भी कच्छुआ कभी भी खरगोश नहीं जीतेगा इसमें जीतने वाला अल्वेज कच्छुआई होगा जो slow but steady रहेगा लग जाते हैं पांच साल भी लग जाते हैं साथ साल भी लग जाते हैं नौ साल भी लगे हैं लोगों को एक्जाम क्लियर करने के लिए लेकिन बिलिव में जब रिज़र्ट आएगा ना तो वो सारा sacrifice आपको वर्थ लगेगा आप पढ़िए लोगों के मैंने क्या किया कॉलेज के चार साल में I went through each and every interview of UPSC toppers on YouTube ERA single से लेकर Tina Davi मैं तक सब की interviews मैंने देखिया For what? Just to know कि उन्होंने ऐसी कौन सी गलतिया की थी जिससे इनको इतना time लग गया और मुझे कौन सी गलतिया repeat नहीं करनी है क्योंकि चानक क्या ने कहा है कि दूसरों के experience से जो सीखते हैं न वो जल्दी आगया जाता है क्योंकि खुद सब कुछ अनुपव करके सीखने के लिए जिन्दगी काफी छोटी है I did the same चार साल में हर एक टॉपर का interview देख लिया चीजे समझ लीगी एसी कौन सी चीजे जो इन सब ने की है और एसी कौन सी चीजे है जो गलतिया है जो इन्होंने की और जो मुझे repeat नहीं करनी है So जब युद्ध के मैदान में हम उतरते हैं इस चक्रवी में उतरते हैं तो अभिमन्यों की तरह नहीं अर्जुन की preparation के साथ उतरना है कि हमें पता होना चाहिए कि इससे बाहर कैसे निकले